अगर आप Jammu Kashmir यूटी से बिलोंग करते हो तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप Domicile certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करोगे। इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप Domicile certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करोगे और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि अगर आपने ऑलरेडी अप्लाई किया है Domicile certificate के लिए, आपका जो Domicile certificate है वो इश्यू नहीं किया गया है, तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप उनको ग्रीवेंस कैसे करोगे कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो इशू किया जाए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा JK E services. JK E services search करने के बाद आपके सामने जो पहली वेबसाइट आएगी जेके ई सर्विसेज का, तो आपको ओपन कर देनी है। JK E services official website open करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है रजिस्टर का, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेम ऑफ एप्लीकेंट डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पेरेंटेज सेलेक्ट कर देना है, फादर, हस्बैंड, गार्डियन जो भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना हाउस नेम जो कि लोकलिटी होगी आपकी, उसके बाद एड्रेस लाइन सेकंड, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देना। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे तहसील सेलेक्ट कर देनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे विलेज सेलेक्ट फिल करना है, जो आपके जो स्टेट सब्जेक्ट है उस पे मेंशन है, आपको वही यहाँ पे विलेज सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना पिन कोड डालना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो करंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे यस सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे आपको फिल करना है अपना मोबाइल नंबर, उसके साथ आपको यहाँ पे फिल करनी है अपनी ईमेल आईडी। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लॉगिन आईडी बनानी होगी, तो आपको यहाँ पे पहले लॉगिन आईडी अपनी बनानी होगी। आपको जो है वो फर्स्ट लेटर कैपिटल में डालना होगा, जो भी आपकी चॉइस रहेगी। उसके बाद आपको कुछ लेटर्स यहाँ पे स्मॉल में डालने होंगे और कुछ लेटर जो है आपको कैपिटल में डालने, और साथ में आपको यहाँ पे डिजिट्स में कुछ नंबर डालने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करना है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे फॉर एग्जांपल के लिए एक लॉगिन आईडी डाली, तो ये जो आईडी है अवेलेबल है, ये आईडी मैं अभी ले सकते हो यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस होगा, what's your mother maiden name, तो आपको यहाँ पे अपनी मदर नेम फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो फोटो है वो अपलोड करना है। आपका जो फोटो साइज रहेगा वो 30 से लेके 50 केबी के बीच में रहेगा, तो इस साइज में आप अपना फोटो जो है वो अपलोड कर सकते हैं। तो एक चीज़ आपको बता दूं, यहाँ पे क्लियर फोटो अपलोड करना, अदरवाइज आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है।
उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो ग्रीवेंस है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी सिटीजन आईडी आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे जो आपकी लॉगिन आईडी है वो आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड दिया जाएगा, तो आपको वो पासवर्ड यहाँ पे कॉपी कर देना है या आपको वो पासवर्ड जो है वो लिख लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड कॉपी करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी डालनी है जो आपने क्रिएट की थी। लॉगिन आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे रोल सेलेक्ट कर देना है सिटीजन। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो ओल्ड पासवर्ड है जो आपने कॉपी किया था या लिख लिया था, आपको वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक अपना न्यू पासवर्ड जो है वो क्रिएट करना है। न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा क्रेडेंशियल्स आर अपडेटेड सक्सेसफुली, आप सक्सेसफुली जो है वो लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है ई सर्विसेज का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। ई सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर Domicile Certificate इस पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर Domicile Certificate पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे मादर नेम फिल करना है। अगर आपके पास स्पोज नेम है तो आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार नंबर फिल करना है। आधार नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपना विलेज और टाउन जो है वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी लोकलिटी डालनी है। लोकलिटी डालने के बाद आपको यहाँ पे अपना पोस्ट ऑफिस डालना है। उसके बाद आपको बता रहा है period of stay at present location, आपको कितना टाइम हुआ, कितने साल हुए प्रेजेंट लोकेशन पे, तो आपको यहाँ पे वो डाल देना। उसके बाद आपको यहाँ पे साथ में मंथ भी डालने हैं कि आपको कितने साल और कितने मंथ हुए हैं प्रेजेंट लोकेशन पे। उसके बाद आपको बता रहा है are you have any valid domicile certificate और एनी अदर स्टेट, अगर आपके पास और किसी स्टेट का Domicile certificate है तो आपको यहाँ पे येस कर देना, अगर नहीं है तो आपको यहाँ पे नो करना है। नो करने के बाद आपके पास अगर परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पे पहले वाला जो ऑप्शन है यानी क्लोज ए ऑफ रूल 5 आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद अगर आपके पास permanent resident certificate of parent है यानी आपके बाप की है तो आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर देना है। और साथ में आपको यहाँ पे एक बर्थ सर्टिफिकेट जो है वो आपको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी की होनी चाहिए, आपको वो भी साथ में अपलोड करनी है। उसके बाद आपके पास अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी रिकॉर्ड है, एजुकेशन सर्टिफिकेट है, वोटर लिस्ट्स है, लेबर कार्ड, एम्प्लॉयर सर्टिफिकेट, तो आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर राशन कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, अगर आपकी जो एज है वो 18 साल से कम है तो आपको यहाँ पे राशन कार्ड भी अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो आपका परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट है चूज फाइल करके यानी यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है फाइल आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद यहाँ पे आपको प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन जो डिटेल्स है वो आ जाएंगी। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए कुछ टाइम आपको वेट करना है। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद आपको जो है वो Domicile certificate इशू कर दिया जाएगा और आपको मेल भी आ जाएगा। और अब आपको मैं दिखाता हूँ, अगर आपको Domicile certificate जो है वो इशू नहीं होता है तो आपको यहाँ पे एक ग्रीवेंस डिटेल्स जो है वो आप डाल सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे सिटीजन ग्रीवेंस डिटेल्स पे क्लिक करना है। आपको इस पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे डिपार्टमेंटल ग्रीवेंस सेलेक्ट करना है। डिपार्टमेंटल ग्रीवेंस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अगर आपने अपना जो ग्रीवेंस है वो ऑलरेडी सबमिट किया है तो आपको यहाँ पे एक टिकट नंबर मिलता है, तो आपको यहाँ पे वो टिकट नंबर और साथ में कैप्चा डाल के यहाँ पे अपना स्टेटस जो है वो चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो एप्लीकेशन आईडी है वो डालनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट कंसर्न लिखना है कि आपका जो Domicile certificate है आपको लिखना है कि हमारा जो Domicile certificate है वो इशू करो। उसके बाद आपको यहाँ पे नाम ऑफ सर्विसेज पे application for domicile certificate select करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक अपनी जो ईमेल आईडी है वो डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना। उसके बाद आपका जो ग्रीवेंस है वो सबमिट हो जाएगा और आपका जो Domicile certificate का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो चेक किया जाएगा। उसके बाद आपकी जो Domicile certificate है वो इशू कर दी जाएगी। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।